हेलो फ्रेंड्स, Adhishthatri kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी रेसिपी जो न्यूट्रिशन से भरी हुई होती है और जिसको बनाना बहुत ही आसान होने वाला है आपके लिए। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज पालक मेथी और दाल की ये मज़ेदार रेसिपी। तो सबसे पहले हमें करना यह है कि यहाँ पर ली है मैंने एक कप उड़द की छिलके वाली दाल। इसको मैं अच्छी तरह से साफ़ पानी से धो लूँगी और दो से तीन घंटे के लिए हमें इसको सोक करके रखना है। अगर आपके पास छिलके वाली दाल अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें धुली हुई उड़द की दाल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर दाल को मैंने दो घंटे के लिए सोक करके रख दिया है। दो घंटे होने के बाद दाल कुछ इस तरीके से हमें नज़र आएगी। अब मैं इसको एक कटोरी में सेपरेट कर लूँगी। तो देखिए दाल तो हमारी तैयार हो चुकी है फूल करके। इसके बाद यहाँ पर मैंने तीन छोटी प्याज, दो टमाटर और अदरक लहसुन काट करके रख लिया था। एक गड्डी पालक और एक गड्डी मेथी मैंने ली है यहाँ पर, जिसको मैंने अच्छी तरह से धोने के बाद बारीक काट के तैयार रखा हुआ है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। क्योंकि इस सब्ज़ी को मैं कुकर में बनाने वाली हूँ तो यहाँ पर लिया है मैंने प्रेशर कुकर और इसमें लगभग एक बड़ा चमचा भर के मैंने सरसों तेल ऐड किया है। उसके बाद आधा चम्मच के करीब जीरा इसमें ऐड कर दूँगी। जब जीरा चटकने लगेगा तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी लगभग दो से तीन पिंच हींग के। अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी कटा हुआ प्याज। एक से दो मिनट तक के लिए मैं इसको फ्राई कर लूँगी और जब ये हल्का सा भून जाएगा तो मैं इसमें डाल दूँगी कटा हुआ हरी मिर्ची, अदरक और लहसुन। जब तक प्याज थोड़ी सी सुनहरी ना हो जाए तब तक के हमें इसको फ्राई कर लेना है। तो देखिए प्याज को फ्राई होते हुए लगभग मुझे यहाँ पर तीन मिनट हो चुके हैं और जब हमारी प्याज फ्राई हो गई है तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी कुछ मसाले, जिसके अंदर मैंने इसमें ऐड किया है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी हल्दी और यहाँ पर मैंने एक चम्मच भर के इसमें सौंफ धनिया पाउडर मिक्स किया है। 10 से 15 सेकंड के लिए मैं इस मसाले को भून लूँगी और जब ये मसाला रेडी हो जाएगा भून के तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है टमाटर को। लगभग दो से तीन मिनट के लिए फिर से मैं मसाले को भून लूँगी और जब मसाला हमारा भून के रेडी हो जाएगा और इस फॉर्म में आ जाएगा तो अब इस मसाले में मैं ऐड कर दूँगी दाल को। दाल को ऐड करने के बाद हमें सबसे पहले मसाले के अंदर दाल को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। जब दाल और मसाला एकदम मिक्स हो जाएगा उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी कटी हुई मेथी और पालक। इनको भी अच्छी तरीके से हमें इस मसाले के अंदर मिक्स कर लेना है और जब ये मिक्स हो जाएगा तो हमें यहाँ पर एक बात का और ध्यान रखना है कि आप इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड मत कीजिएगा, क्योंकि मैंने इसमें टमाटर को ऐड किया है तो हमें यहाँ पर पानी डालने की कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए दाल और सब्ज़ी मैंने अच्छे तरीके से मिक्स कर ली है और अब मैं यहाँ पर लगा दूँगी कुकर की लिड।
लीड लगाने के बाद यहाँ पर मैंने इस सब्ज़ी के अंदर तीन सीटी लगाई थी और तीन सीटी में ये सब्ज़ी बहुत अच्छे से बनकर रेडी हुई थी। तो देखिए फ्रेंड्स, तीन सीटी के बाद अब मैं इस कुकर को एज it is छोड़ दूँगी। इसका प्रेशर हमें खुद से नहीं निकालना है। जब इसका प्रेशर निकल जाएगा तो मैं आपको दिखाती हूँ कितने अच्छे से सब्ज़ी बन करके रेडी हुई है। इसको मैं लगभग एक मिनट तक के लिए कुकर में ही फ्राई कर लूँगी। आप भी इस सब्ज़ी को प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसी बनी है आपकी सब्ज़ी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अगर पसंद आई है तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना ना भूलें। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe my channel also. तो मिलते हैं जल्दी एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए have a nice day friends.